नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, आप सभी का Pariksha Setu के इस मंच पर मैं विकेश राज तिवारी स्वागत करता हूँ। प्यारे विद्यार्थियों, जैसा कि आप सभी को पता है कि MPPSC 2024 में एक नई क्रांति आ चुकी है और उस क्रांति का नाम है पाठ्यक्रम का बदल जाना, यानी सिलेबस का चेंज होना। सिलेबस क्यों चेंज हो गया, किन कारणों से चेंज हो गया, ये हमारा आप नहीं चर्चा करेंगे। हमारा आप चर्चा करने वाले हैं प्यारे विद्यार्थियों की सिलेबस चेंज होने पर हमें कितना परिवर्तित होना पड़ेगा, हमें अपने एग्ज़ाम की, हमें अपने युद्ध की लड़ाई को किस स्तर पर अब ले जाने की ज़रूरत है। तो मेरे बच्चों, सबसे पहले तो ये क्लियर कर दिया जाए कि 2023 में जो भी प्री का पेपर हुआ था दिसंबर में, अभी रिजल्ट आया गया है जो कल परसों, ठीक है मेरे बच्चों, तो क्या इसमें भी नया सिलेबस लागू होगा? तो मेरे बच्चों 2023 के एग्जाम में किसी भी प्रकार का इफेक्ट नहीं आने वाला है, ना सिलेबस पे, ना पूर्णांक पे, ना ही किसी भी प्रकार से प्यारे विद्यार्थियों, ना ही इंटरव्यू में, ये ध्यान रखिएगा। अब इसके आगे बढ़ते हैं तो ये पूरा का पूरा जो सिलेबस है ये प्रारंभिक परीक्षा 2024 में भी लागू होगा, मुख्य परीक्षा 2024 में भी लागू होगा और इसके इंटरव्यू में भी लागू होगा। और आने वाले, ठीक है ना, जो नोटिफिकेशन हो गया MPPSC के 2024 के बाद 25, 26, 27 जब तक कि चेंज नहीं करता है तब तक प्यारे विद्यार्थियों ये पाठ्यक्रम एज इट इज बना रहेगा। ठीक है, तो ये तो तैयार हो गया ना कि 2024 में हमें अब नए सिलेबस के साथ जाना है। देखिए क्या था, 2019 में कमलू भैया आए थे, कमलनाथ जी आए थे, उन्होंने सिलेबस बदला, मामा आए उन्होंने नहीं बदला, लेकिन अब इस बार मोहन चचा आए हैं तो मोहन चचा ने भैया मतलब उनके शासनकाल में फिर से आयोग ने ये बदला। तो ये बदलाव कितना इम्पॉर्टेंट है हमारे लिए प्यारे बच्चों। देखिए एक बात बताऊं मैं आपसे, जितने भी विद्यार्थी थे, ये सच है कि अब तक के जो नंबर ऑफ दी, प्यारे बच्चों, जो पेपर का जो नंबर मिलता था ना कि आप इकोनॉमिक्स पढ़ रहे हैं 30 नंबर ही आना है, कोई भी आप सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं 30 नंबर भी आना, 30 नंबर ही आना है, तो वो जो सिर दर्द था ना प्यारे विद्यार्थियों, उसे इस सिलेबस ने ख़त्म कर दिया, कम कर दिया, है ना। और थर्ड पेपर में जो एक बहुत बड़ी टफनेस बनी हुई थी उसको भी थोड़ा सा प्यारे विद्यार्थियों इजी कर दिया है, ठीक है, क्योंकि इस बार इकोनॉमिक्स भी जोड़ दिया गया 150 नंबर का, और दूसरी तरफ आपका विज्ञान तो जिंदाबाद है ही मेरे बच्चों। तो ये चीज़ें हैं जो आपको बड़ा ही प्यारे विद्यार्थियों आसान करने वाली हैं। तो लेकिन सबसे पहले शुरुआत से देखते हैं। प्रारंभिक परीक्षा यूनिट उतनी ही है, बस आयोग को प्यारे विद्यार्थियों संविधान वाले पोर्शन में एक लाइन में अब रख दिया गया है, है ना, हटाया नहीं है, ध्यान रखिएगा। जो संवैधानिक संस्थाएं हुआ करती थी प्यारे विद्यार्थियों, राष्ट्रीय संस्थाएं हुआ करती थी, हटाया नहीं है, बस टेंथ यूनिट से निकाल के उसे अब एक लाइन में प्यारे विद्यार्थियों सटीक कर दिया है। लेकिन टेंथ यूनिट में जो परिदृश्य दिखाया गया है, क्योंकि आप सबको पता है MPPSC का जो इस बार सिलेबस बदला है ना, चाहे प्रारंभिक परीक्षा का उठाइए, मुख्य परीक्षा का उठाइए, खैर एमपी केंद्रित तो पहले से ही था, लेकिन अब के सिलेबस में हमें ऐसा प्रतीत हो रहा है प्यारे विद्यार्थियों कि हमारा जो MPPSC का पेपर है वो एमपी ओरिएंटेड ज़्यादा हो गया, मध्य प्रदेश केंद्रित ज़्यादा हो गया। यानी कि अब आपको अपने प्रारंभिक, मुख्य परीक्षा और साक्षात्कार की जब तैयारी करनी है प्यारे विद्यार्थियों, तो 360 डिग्री एंगल पे करनी है। वो मध्य प्रदेश के प्रदेश में, चाहे वो राजनीतिक हो, जनजाति हो, सामाजिक हो, आर्थिक हो, भौगोलिक हो, किसी भी प्रकार के संदर्भों प्यारे विद्यार्थियों, हर संदर्भ में आपको अपनी तैयारी करनी पड़ेगी। और सबसे अच्छी बात प्यारे विद्यार्थियों ये रही है इस बार के सिलेबस से कि हर एक बच्चा यही मांग कर रहा था कि सर हमें कुछ अच्छा चाहिए, हमें मतलब हमें पेपर का लेवल वैसा चाहिए जो रटे रटाई पे नहीं, थोड़ा सा सर यूपीएससी वाला मॉडल हो, थोड़ा सा जहाँ पर हम खुद सोच के समझ के अपने उत्तरों को और अच्छा क्राफ्ट करके वहाँ पर लिखें। और जो मज़ा आने वाला है ना प्यारे विद्यार्थियों, जो आपको टक्कर देने वाले हैं, खासकर MPPSC के जो वे विद्यार्थी जो अपने आप को थोड़ा सा रटंत वाले पठ पथ पे लेके चलते हैं, तो मेरे बच्चों वहाँ से आपको निकल के थोड़ा सा यूपीएससी ओरिएंटेड होना पड़ेगा। और यूपीएससी के अभ्यर्थियों को इस सिलेबस में अच्छी खासी मदद मिलने वाली है, ये ध्यान रखिएगा। तो जिन विद्यार्थियों ने अपनी तैयारी यूपीएससी ओरिएंटेड पे की थी उनके लिए सोने पे सुहागा है। लेकिन ऐसा नहीं कि MPPSC की जिसने तैयारी की थी उनके लिए बहुत अलग हो गया, ऐसा कुछ नहीं। देखो आपने पढ़ा सब कुछ था, बस इस परिवर्तन को आपको स्वीकारना पड़ेगा। आप इतना ही समाजशास्त्र पढ़ रहे थे, आप इकोनॉमिक्स भले 30 नंबर में दिया था लेकिन पढ़ा फिर भी रहे थे मेरे बच्चों, कि नहीं पढ़ रहे थे या फिर छोड़ रहे थे, तो गलती उतनी ही की जा रही थी ना। अब आपको बता दिया गया है कि नहीं यार, बड़ा सा हमने दे दिया है आपको और आपको अच्छे से करना ही करना पड़ेगा प्यारे बच्चों। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मेरे बच्चों कि जो paper first, paper second, paper third तीन तीन सौ के होते थे, तीन तीन सौ के ही हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फोर्थ पेपर प्यारे बच्चों आप सबको पता है ये भी अब कितने का हो गया है, 300 नंबर का हो गया है। इसे भी अब दो पार्ट में कर दिया गया है, आ और बा पार्ट में डेढ़ डेढ़ सौ नंबर में बांट दिया गया है। आपका जो हिंदी का भाषा का पेपर प्यारे बच्चों होता था पांचवा, ये भी आपका 200 का ही है और थोड़ा सा रस छंद का भी तड़का अब लगा दिया गया है मेरे बच्चों। और जो आपका सिक्स्थ प्यारे बच्चों निबंध का पेपर हुआ करता था वो आपका 100 नंबर का है, जो कि अब वो ढाई घंटे का होने वाला है। ध्यान रखना है कितने का, ढाई घंटे का। तो मेरे बच्चों ये छोटे-छोटे से चेंजेस हैं जिन्हें आपको अपने दिमाग में रखना भी है और पढ़ना पड़ेगा। और सबसे प्रमुख बात यह है मेरे बच्चों, पाठ्यक्रम के बदलने की जो अपने दिल से मैंने देखी है और समझा भी हूँ कि जो इसके पहले वाला जो पाठ्यक्रम था, अगर आप किसी भी विद्यार्थी से पूछते ना दिल से कि कैसा है, तो बोलता था सर ये क्या कर दिया है, क्या ही कर दिया है, है ना।
अगर आपको ये सिलेबस बहुत टफ लग रहा हो कि नहीं सर ये लगता है क्या कर दिया गया है, तो एक बार आप ना सी जी पी एस सी के सिलेबस को उठा के देखना, तब पता चलेगा कि नहीं सर हमारा कुछ भी नहीं है, कुछ मतलब कुछ भी नहीं है। तो कहने का तात्पर्य सिर्फ इतना है प्यारे बच्चों, अब का जो सिलेबस है वह आपको ज़्यादा सेंसिबल बनाएगा, आपको ज़्यादा प्यारे विद्यार्थियों स्टैटिकल बनाएगा, आपको थोड़ा सा ज़्यादा थिंकर बनाएगा, आपको सोशलिस्ट बनाएगा। मतलब आपको प्यारे विद्यार्थियों जो रटंत विद्या घटंत शास्त्रम वाला चलता था ना, वो पूरी तरह से हटेगा, है ना। आपको 360 डिग्री एंगल में चीज़ों को सोचना पड़ेगा, ड्राफ्ट करना पड़ेगा, आपको अपने पढ़ने, आपको अपने लिखने, आपके अपने उत्तर लेखन का जो ड्राफ्ट था प्यारे विद्यार्थियों, उसे भी बदलने का समय आ चुका है। और एमपी के उन विद्यार्थियों से खास निवेदन है मेरा जो एक ढर्रे पे एक ही नोट्स, एक ही प्रकार के तरीके से पढ़ते चले जाना, एक ही किताब से, मतलब बहुत सारी दिक्कतें हम ढो के चलते हैं। तो प्लीज़ उस ढोई हुई चीज़ को ना थोड़ा सा किनारे रखिए और नई चीज़ को स्वीकार करिए, नए तरीके से पढ़िए, वरना प्यारे बच्चों आप देख ही रहे हैं क्या हालत हो रही है। अब आप कट ऑफ तो आप देख ही रहे हैं कहाँ तक जा रहा है, है ना। तो अपनी तैयारी को भी प्यारे विद्यार्थियों हमें यहाँ तक लेके जाना पड़ेगा। कहाँ तक? यहाँ तक ले जाना पड़ेगा, तब तो हम कट ऑफ के आसपास कहीं पहुँच पाएंगे ना, ठीक है। और प्रारंभिक परीक्षा बस के कट ऑफ की बात नहीं हो रही है, मुख्य परीक्षा के भी कट ऑफ के प्यारे विद्यार्थियों बात हो रही है कि मुख्य परीक्षा में यदि हमें अच्छे नंबर प्राप्त करना है प्यारे बच्चों, तो अपनी तैयारी को मुख्य परीक्षा के साथ ही करिएगा। और हाँ, मैं उन सभी विद्यार्थियों को पिछले वीडियो में बताया था, आज भी बता रहा हूँ कि आपका अप्रैल में प्रीलिम्स है, तो प्लीज़ अभी आप अपनी मुख्य परीक्षा यदि आप 12 घंटे पढ़ रहे हैं तो कोशिश करिए प्यारे बच्चों कि 6 घंटे आप मुख्य को दीजिए, 6 घंटे आप प्यारे विद्यार्थियों प्रारंभिक परीक्षा को दीजिए। इसके साथ साथ जैसे जैसे प्रारंभिक परीक्षा का समय आता जाए, आप मुख्य परीक्षा के समय को, मुख्य परीक्षा की तैयारी को थोड़ा कम कर दीजिए, प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी को बढ़ा दीजिएगा, ठीक है। इसमें डिस्टर्बेंस जैसा कुछ नहीं है, वही है, बस थोड़ा सा यहाँ फैक्चुअल है, वहाँ पर प्यारे विद्यार्थियों डिस्क्रिप्टिव, लेकिन पढ़ना आपको वही है, कुछ अलग से नहीं पढ़ना है। और सबसे अच्छी बात यह है, रोचक बातें यह है प्यारे विद्यार्थियों कि अब आप जब भी पढ़ने बैठे ना, तो कोशिश करें कि कम शब्द, कम सोर्स और कम से कम समय पे निपटने की कोशिश ना करें, वरना MPPSC आपको हमेशा सस्ते में निपटाएगा। तो मेरे बच्चों, आपको ज़्यादा पढ़ना है, बड़ा पढ़ना है, बड़ा लिखने का प्रयास करना है, ताकि जब हम उसे छांटें तभी तो प्यारे बच्चों, देखिए कितना बड़ा पत्थर होता है, उस पत्थर से ना एक इतनी सी प्यारी सी प्यारे बच्चों मूर्ति निकल के आती है। तो आप खुद सोचिए कि जब हम पढ़ेंगे ही 100 शब्द और 100 शब्दों में ही हमें लिखना है, तो हम कैसे लिख के आएंगे एग्जाम हॉल में? नहीं लिख पाएंगे, हम फिर वहाँ फेंक के आते हैं, पता है, कुछ भी आल बुलू लिख के चले आते हैं, वो नहीं चलने वाला है मेरे दोस्त। कब तक ऐसे चलेगा? बार बार पास फेल होने का ये क्रम चलता रहेगा। इस क्रम को हमें अगर बंद करना है तो इस पाठ्यक्रम के नए सांचे में अपने आप को डाल दीजिए, फिर देखिए उत्तर भी अच्छे से लिखा जाएगा और प्यारे विद्यार्थियों जो परिणाम होंगे आपके अनुसार मनवांछित होंगे। प्यारे विद्यार्थियों, मनवांछित यानी जो आप चाहते हैं उसी प्रकार से, बशर्ते कि मध्य प्रदेश पीएससी आयोग जो आपसे चाह रहा है उस सिलेबस को अच्छे से पढ़िए, उसे कंठस्थ करिए और प्यारे विद्यार्थियों लग जाइए, ठीक है। और निराश नहीं होना है। MPPSC is not for a memes maker. आई बात समझ में? मैं देख रहा हूं कल से कि जैसे ही सिलेबस चेंज हुआ है सब मीम्स बना बना के सब कोई व्हाट्सएप फेसबुक हर जगह डाले पड़े। भाई मेरे ऐसे नहीं होता है, ठीक है ना। कोई MPPSC हो, यूपीएससी हो, कहीं का भी टॉपर हो ना, उसको आप मीम्स बनाते, मीम्स शेयर करते नहीं देखेंगे। वो उस चैलेंज को स्वीकार करता है। अगर आपको ये कंडीशन दी गई है, इस सिचुएशन दी गई है, तो भैया इसे आपको ही सामना करना पड़ेगा, क्योंकि आपको ही डीसी बनना है, आपको ही डीएसपी बनना है ना। तो भैया स्वीकार करो, आगे बढ़ो, लग जाओ आगे, फिर देखो कैसे एग्जाम आपका नहीं निकलता है, ठीक है। तो ये छोटी-छोटी बातें हैं प्यारे बच्चों, और हम अब अगले वीडियोस में एक तरफ से सिलेबस को डिकोड करेंगे, क्या पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, इन सभी बिंदुओं पर भी प्यारे विद्यार्थियों चर्चा करेंगे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं, तब तक के लिए सभी को thank you, bye bye and take care.